रतन टाटा के जीवन के रोचक तथ्य। रतन टाटा को किताबें पढ़ने का शौक था। टाटा एक बहुत ही कुशल पायलट भी थे। जमशेदजी टाटा के पोते रतन टाटा जब मात्र 10 साल के थे, तब उनके माता पिता अलग हो गए। उनका पालन पोषण उनकी दादी नवाजबाई टाटा ने किया। रतन टाटा ने उन्नीस सौ बासठ में कॉर्नेल विश्वविद्यालय से वास्तुकला में स्नातक की डिग्री प्राप्त की और 1975 में हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में एडवांस मैनेजमेंट प्रोग्राम पूरा किया। उन्नीस सौ बासठ के अंत में भारत लौटने से पहले टाटा ने लॉस एंजल्स में जोन्स और एमोन्स के साथ कुछ समय तक काम किया। रतन टाटा कॉर्नेल यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न कैलिफोर्निया के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज में भी शामिल थे। रतन टाटा एक लाइसेंस प्राप्त पायलट थे और 2007 में एफ सोलह फाल्कन उड़ाने वाले पहले भारतीय बने। अपने दूरदर्शी नेतृत्व और परोपकार के लिए जाने जाने वाले रतन टाटा को राष्ट्र निर्माण में उनके योगदान के लिए भारत के दो सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों पद्म विभूषण 2008 और पद्म भूषण 2000 से सम्मानित किया गया है। 28 दिसंबर 2021 को उन्होंने टाटा समूह के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। रतन टाटा के बाद साइरस मिस्टरी को टाटा समूह का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। रतन टाटा को जानवरों, खासकर कुत्तों से बहुत प्यार था। रतन जी ने अपना पूरा जीवन अपने देश के लिए समर्पित कर दिया। 1999 में जब वे टाटा मोटर्स को बेचने गए थे तो बिल फोर्ड फोर्ड के अध्यक्ष ने उनके साथ दुर्व्यवहार किया था। बाद में 2008 में उन्होंने फोर्ड मोटर कंपनी की दो सहायक कंपनियों लैंड रोवर और जगुआर को खरीदा। टाटा हमेशा कहते थे कि कोई भी लोहे को नष्ट नहीं कर सकता, लेकिन उसका अपना जंग उसे नष्ट कर सकता है। इसी तरह कोई भी व्यक्ति को नष्ट नहीं कर सकता, लेकिन उसकी अपनी मानसिकता उसे नष्ट कर सकती है। चार मौकों पर शादी के करीब पहुंचने के बावजूद रतन टाटा ने कभी शादी नहीं की। टाटा ने एक बार स्वीकार किया कि लॉस एंजल्स में काम करते समय उन्हें प्यार हो गया था, लेकिन उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के कारण लड़की के माता-पिता ने उसे भारत आने से मना कर दिया।